नमस्ते, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे हर तरह की वीडियोस आती हैं, होम डेकोर की, kitchen tips and tricks की, रेसिपीज़ की, टूर की, हर तरह की वीडियोस आती है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जो है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
सुबह का जो टाइम होता है वो बिल्कुल भाग दौड़ वाला होता है। मतलब आधे घंटे के अंदर हमें बच्चों को स्कूल भेजना होता है, सारे काम करने होते हैं। तो अगर कुछ थोड़ा सा व्यवस्थित करके हम अपनी चीज़ों को रखें तो ये काम जो है हमारा आसान हो जाएगा। जैसे सुबह बच्चों को तैयार करने के लिए आपको कंघे की ज़रूरत पड़ती है, क्रीम की ज़रूरत पड़ती है। अगर बच्चियाँ हैं तो आपको ये रबर बैंड की ज़रूरत पड़ती है। तो क्यों ना इन सबको एक ही जगह पे रखा जाए। तो जहाँ पे आप अपने मेकअप के आइटम्स रखते हैं, चूड़ी बैंगल्स वगैरह रखते हैं, वहीं पे आप एक कंघी को रखिए और
10 मिनट के अंदर यूनिफॉर्म रेडी करना, लंच प्रिपेयर करना, रेडी करना, तैयार करना, बाल बनाना तो बहुत हैक्टिक हो जाता है। तो कंघी वगैरह को, क्लचर को, जो अगर कोल्ड क्रीम वगैरह है, सबको एक ही जगह पे रखिए ताकि आपको भागने की ज़रूरत नहीं हो। बस एक अलमारी खोला, एक कबर्ड खोला और सब चीज़ आपको एक ही जगह पे मिल जाए। इस तरह से कोई ज़रूरी नहीं है कि वो देखने में अच्छी लगे, फंक्शनल होना चाहिए हमारा चीज़। देखिए यहाँ पे एक मिठाई का डब्बा है, इसमें ही मैं ऐसी चीज़ें रखती हूँ जिसकी हमें सुबह सुबह ज़रूरत पड़ती है। जैसे जैसे कोल्ड क्रीम है, बालों की चिमटियाँ है, सबको एक छोटे से डब्बे में रखती हूँ। बस ये डब्बा उठा के जहाँ पे बच्चे तैयार हो रहे हैं वहाँ लेके जाऊँगी और फटाफट से तैयार कर दूँगी। जैसे बाल में ये लगाना पड़ता है, छोटे छोटे क्लिप्स वगैरह, छोटे बच्चे अगर है आपको लगाना पड़ता है तो वो बच्चे खोल के इधर उधर फेंक देते हैं। ये देखिए एक रबर बैंड में मैंने उनको किस तरह से अरेंज करके रखा है। बस कुछ कितना कम जगह लिया है, इतना छोटे से जगह में ये देखिए जितने भी बाल के छोटे वाले क्लिप है इसमें डाल के पिरो के रख दिया है। अब देखने में भी अच्छी लगती है और बस इस तरह से क्रीम के एक डब्बे पे रख दिया है। अब जैसे ज़रूरत पड़ेगी फटाफट से निकाल के बस यूज़ कर लूँगी। लेकिन हाँ, यूज़ करने के बाद फिर जब आप उसको उतारते हैं तो उसको उसी जगह पे रखिए, तभी आपका काम आसान होगा। सिर्फ यूज़ करना ही एक नहीं होता है, उसको वापस उसी जगह पे रखना वो और थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन आप जब करने लगेंगे तो फिर आपका काम जो है वो बहुत आसान हो जाएगा और आपको चीज़ें चीज़ों के लिए इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फटाफट से आप कर सकते हैं। आटा जब हम गूंदते हैं ख़ास करके सर्दियों में, तो आपने देखा होगा आटा बहुत सख्त हो जाता है और उसे गूंदने में मुझे या आपको सबको, हम सबको काफ़ी मुशक्क़त करनी पड़ती है। तो बहुत ही आसान सा एक मैं आपको टिप देती हूँ। अभी सर्दी का मौसम है तो सबके पास गर्म पानी होता है, थर्मस में हम सब गर्म पानी करके रखते हैं, या फिर आप भगोने में छोटा सा एक सॉसपेन रख लीजिए, उसमें गर्म पानी के लिए ही रख लीजिए और थोड़ा सा पानी गर्म कर लीजिए और उसको उस गर्म पानी से ही आप जो आटा है उसको गूँथिए। गर्म पानी मतलब गुनगुना पानी, गर्म इतना कि आप हाथ से आराम से छू सके। उस गर्म पानी से जब आटा गूंदेंगे ना आप, तो आपकी जो रोटियाँ हैं वो बहुत मुलायम बनेंगी और जो आटा गूंदने में समय लगता है वो भी कम लगेगा, आसानी से गूंद भी जाता है और रोटियाँ बहुत सॉफ्ट बनती हैं। ये देखिए सारी जितनी रोटियाँ हैं ना आपकी, सारी की सारी रोटियाँ फूलेंगी। तो ये टिप आप खास करके इस सर्दी में ज़रूर अपनाइएगा, आपको बहुत यूज़फुल लगेगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे सीखते हैं, तो जैसे जैसे एक्सपीरियंस होता जाएगा हम सीखते जाएंगे। और अगर कोई ये, ये चीज़ें हमें बता दें तो बिना एक्सपीरियंस के ही हम वो चीज़ें सीख लेते हैं, तो है ना अच्छी बात। हम अपने ग्रॉसरी आइटम ऐसे डब्बों में रखते हैं, तो ऐसे डब्बों में रखने के लिए हमें डब्बे लेने की ज़रूरत पड़ती है। अगर मैं कहूँ कि ज़ीरो कॉस्ट में आप अपने सारे ग्रोसरी आइटम को रख सकते हैं तो कैसे, ये देखिए ऐसे रंग बिरंगे जो कोल्ड ड्रिंक के बॉटल आते हैं, बिसलरी वाले जो पानी लेते हैं हम उसके बॉटल आते हैं, उसमें रखिए। आपको ज़ीरो कॉस्ट में आपका जितना ग्रॉसरी आइटम है सबका स्टोरेज देखिए कितना बढ़िया हो जाएगा, देखने में भी अच्छी लगती है। और इसमें यह है कि जब तक यूज़ किया किया, जब ज़रूरत नहीं है वो चीज़, दाल ख़त्म हो गई, अब हमें वो दाल नहीं चाहिए तो बस डब्बा उठा के फेंक दिया। नहीं तो हम जो महंगे महंगे डब्बे लेके आते हैं उसमें क्या होता है, उन डब्बों को संजो सजो के रखते हैं, चीज़ें जैसे ख़त्म हो जाती हैं फिर उन डब्बे खाली पड़ जाते हैं और उन डब्बों को संभाल के रखना पड़ता है, वो जगह भी घेरे रहते हैं। तो इस तरह के जब डब्बे आप यूज़ करेंगे ना तो ये एक तो सबसे बड़ी अच्छी बात है कि ये जगह बहुत कम लेते हैं। जैसे एक लीटर दो लीटर वाले जो ये बॉटल आते हैं ना, इसमें बहुत ज़्यादा आपका अनाज वगैरह दाल वगैरह आ जाता है और जगह बहुत कम लेते हैं। और रैक पे ये बिल्कुल ना फिट हो जाते हैं ऊपर तक। जैसे कि हम डब्बे रखते हैं तो डब्बों में क्या होता है कि ऊपर का जो जगह होता है वो खाली रह जाता है, और ऐसे बॉटल में आप रखेंगे ना तो ऊपर की जो जगह होती है बिल्कुल बर्बाद नहीं होती है, वो ऊपर तक मतलब भर जाती है। आप लगा लीजिए कि एक ही सेल्फ में आपके इतने सारे डब्बे आ जाएंगे। तो अगर आपकी पुरानी गृहस्थी है तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं और नई गृहस्थी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मेरा भी फेवरेट है, तो उम्मीद है आपको ये टिप पसंद आया होगा। तो आज की वीडियो यहीं तक, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए बढ़िया से वीडियो में। Thanks for watching.